सरकार गरीब परिवारों के लिए कई तरह की योजनाय शुरू करने और सहायता देने के लिए अपने भाशनू में अक्सर कहती नजर आती है हमारी सरकार गरीब और किसान की सरकार है पर धरातल पर ऐसी सभी सरकारी सरकी में गरीबों के लिए एक मातरिक सपना ही बन कर रह गई हैं ऐसा ही एक मामला जीला कांगडा के इंतरगत गाउ मन भोगरवा में देखने को मिला है इस गाव के रहने वाला प्रभाद चन्द पूतर करम चन्द का परिवार सरकार की अंदेखी के चलते अपने दो जवान वपत्नी सम्हित दरदर के ठोकरे खाने को मजबूर है प्रभाद चन्द अपना दुख्णा सुनाते हुए बताया कि उसका वर्षों से बनाया गया खड़ पोश का घर तीन वर्ष पहले भारी बारिश होने के चलते पूरी तरहते दवस्त हो गया था और आर्थिक हालत ठीक ना होने के चलते मैं फिर से खड़ पोश का घर भी बनाने में आसमर्थ हूँ मातरिक छोटी सी खड़ पोश की रसोई बच्ची है और उसमें चूला जलाकर रोटी बनाना भी मुश्किल है तीन वर्षों से उक परिवार ने घर का समान किसी के घर में रखा है और बच्ची और पती पत्नी तीन वर्षों से गाउं के ही किसी के घर में सो रहे हैं और प्रभाद चंद मातर अपनी चोटी सी रसोई जो की वो भी गिरने वाली है में सो रहा है उसने बताया कि एक वर्ष पहले मुझे BPL परिवार की सूची में डाला गया है जो कि मातर राशन डीपू से सिफ सस्ता राशन लेने तक ही सीमित है आज तक BPL परिवार होने के नाते मिलने वाली कोई भी सरकारी सहूलियत मुझे नहीं मिली है यहां तक कि मेरे परिवार को जूला योजना के तहत आज तक रसोई कैस का कनेक्शन भी संबंदित विभाव नहीं दे पाया है कितना समय हो गया है जाज तीन साह थाइंक था किसी पायरी से प्ता किया क्ला के क्यों उत्याइद टाम हो गया है क्ला सु़क्व जु क्रश gigauc Mensch थास्व सुखना के तहते कि तेट कनेक्शन मिला है जासका नहीं बहाईत 5000 भी निलात तक आप प्रसासन से क्या मांग करते हो हम जहीं प्रसासन से मांग करते हैं कि मेरा मतलब जल्द से जल्द मकान पनना चाहिए तो आपके बच्चे कितने हैं बच्चे दो हाई हमारे कितनी कितनी उमर है उनकी लड़का 16 साल का है क्या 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 काम करते हैं काम जहीं मिश्तिय करते हैं ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं